श्री राधे श्याम। 31 जुलाई बुधवार को श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की कामिका ekadashi है। जैसे पिछले अनेक ekadashi से ekadashi के माहात्म्य को भी हम लोग श्रवण करते हैं। सभी एकादशियों की अनंत महिमा है, उसमें श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की ekadashi की भी विशेष महिमा है। प्रायः युधिष्ठिर महाराज ने श्री कृष्ण से ekadashi का माहात्म्य पूछा है और श्री कृष्ण ने स्वयं ही ekadashi से जुड़ी हुई कथाओं को महाराज युधिष्ठिर को सुनाया है। जब महाराज युधिष्ठिर ने श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की ekadashi के विषय में पूछा, तब प्रभु ने कहा कि हे महाराज युधिष्ठिर, ऐसा ही प्रश्न कभी देवऋषि नारद जी ने अपने पिता ब्रह्मा जी से किया था और ब्रह्मा जी ने जो नारद जी को इस ekadashi का माहात्म्य सुनाया था वह मैं आपको सुना रहा हूं। इस ekadashi का नाम ही कामिका है। यह ekadashi साधक को पूर्ण काम करने वाली है। उसकी जो भी शुभ कामनाएं हैं उनको परिपूर्ण करने वाली है। और इस ekadashi के माहात्म्य में स्वयं ब्रह्मा जी ने नारद जी को कहा है कि पृथ्वी के जितने भी तीर्थ हैं पवित्र, उन समस्त पवित्र तीर्थों में स्नान करने का फल इस ekadashi के व्रत करने से प्राप्त होता है। और ब्रह्मा जी इस ekadashi के माहात्म्य में ये भी कहते हैं कि इस ekadashi को मैं स्वयं तुलसी दल श्री हरि के चरणों में अर्पण करता हूँ। तो तुलसी जी की सेवा, रात्रि जागरण की सेवा, दीपदान की सेवा इस ekadashi के विशेष अनुष्ठान हैं। तो वैष्णव जन तो प्रत्येक ekadashi का ही निष्ठापूर्वक पालन करते हैं। तो इस ekadashi के विषय में श्री ब्रह्मा जी के नारद जी के प्रति ऐसे दिव्य वचन हैं। तो सभी लोग निष्ठापूर्वक kamika ekadashi का पालन करें और श्री कृष्ण की भक्ति को प्राप्त करें, ऐसी ही प्रार्थना है। 31 जुलाई बुधवार को ekadashi है और अगले दिन 1 अगस्त गुरुवार को पारण है। सूर्योदय से लेकर के और लगभग 9:30 बजे तक का। मथुरा में, ब्रज में सूर्योदय का समय लगभग 5:45 बजे का है और कलकत्ता में लगभग 5:15 बजे का है। तो अपने क्षेत्र के सूर्योदय के समय को देख करके उसके बाद फिर साढ़े नौ बजे तक का पारण है। पारण के विषय में सब जानते ही हैं कि ekadashi के दिन तो अन्न ग्रहण नहीं करते, या तो निर्जल निराहार रहते हैं या फलाहार से भक्तजन करते हैं। तो अगले दिन अन्न ग्रहण करना है, प्रसाद ग्रहण करना है, तो उससे पहले जगन्नाथ भगवान के भोग लगे हुए चावल, जिसको महाप्रसाद कहते हैं या जगन्नाथ जी का निर्माल्य कहते हैं, उसका एक कण वैष्णव जन लेते हैं और फिर व्रत को खोलते हैं। तो सभी लोग महाप्रसाद से पारण करेंगे और अपनी एक इस ekadashi को संपूर्ण करेंगे। सबको प्रणाम करते हैं। श्री राधे श्याम।